दिग्रस शहर के मानोरा रोड पर स्थित एक कबाड़ यानी भंगार की दुकान को आग लगने की घटना सामने आई है। शुक्रवार रात आठ बजे घटित इस घटना में दुकान में रखा एक लाख रुपए कीमत का कबाड़ जलकर खाक हो गया। सूत्रों ने बताया कि जिस दुकान में आग लगी वह दुकान दिग्रस मानोरा रोड पर अतिक्रमित जगह पर स्थित है, जो कि राहटी गांव निवासी चरण बाल सिंह जाधव की कबाड़ी की दुकान है। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक शुक्रवार को रात आठ बजे इस दुकान से धुआं और आग की लपटें निकल रही थी। ऐसे में वहां तमाशबीनों की भीड़ जुट गई। इस दौरान सामाजिक कार्यकर्ता दिनेश खाड़े, प्रशांत गौरकर, स्वप्निल बदुकले सहित अन्य लोगों ने आग बुझाने का प्रयास किया, लेकिन आग की लपटों ने उग्र रूप धारण किया, जिस वजह से आग बेकाबू होती नजर आई। इस बात के मद्देनजर इस घटना की तत्काल सूचना अग्निशमन दल को दी गई। सूचना मिलते ही अग्निशमन दल के कर्मचारी अश्विनी इंगले, सागर शेलके, रोहन पवार, सहदेव उघड़े ने घटनास्थल पर पहुंचकर आग को काबू में किया। इस घटना में संबंधित कबाड़ की दुकान में रखा करीब एक लाख रुपए का कबाड़ जलकर राख हो गया। इस दुकान में आग लगी या लगाई गई, इसका कोई खुलासा अभी नहीं हो सका है। स्थानीय प्रशासन को चाहिए कि वे शहर भर में अतिक्रमित जगहों पर मनमाने तरीके से बनाई जा रही स्क्रैप की दुकानें और निजी गोदामों और वेयर हाउस पर नजर बनाए रखे, ताकि आइंदा कोई अनहोनी घटना किसी बड़ी दुर्घटना का सबब न बन सके। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबेर खान की रिपोर्ट।